Hello guys, I am Ashish sir. Previous class में हम एंड ऑपरेटर के बारे में डिस्कस किए थे। आज उसी के आगे हम और ऑपरेटर के बारे में डिस्कस करते हैं। BCA second sem lecture thirteen है, C Programming. और ऑपरेटर। और ऑपरेटर का पहले स्टेटमेंट देख लेते हैं, एक टेबल क्रिएट करते हैं। Statement first, statement second, then result. Statement first में यदि फॉल्स है और सेकेंड में भी फॉल्स है, then result क्या होगा? फॉल्स। ठीक, यदि स्टेटमेंट फॉल्स में, यदि स्टेटमेंट फर्स्ट में फॉल्स है और सेकेंड में ट्रू है, then result क्या होगा? ट्रू। मतलब जब दोनों इनपुट जो है फॉल्स हो तभी फॉल्स हो रहा है। देखिए थर्ड में, थर्ड में क्या आएगा? यदि पहले ही क्या मिल गया, ट्रू मिल गया, यदि स्टेटमेंट फर्स्ट में ही ट्रू मिल गया तो सेकंड में चेक करने की कोई भी आवश्यकता नहीं है, मतलब रिजल्ट क्या आएगा, हरदम ट्रू आएगा। ठीक है, इसका प्रोग्राम देखते हैं, प्रोग्राम देखते हैं तभी समझ में आएगा। Main function int y comma x equal to five, C L R S C R. तो C L R S C R इतनी बार लिखे, लेकिन आप लोग भूलिएगा नहीं, ये क्लियर स्क्रीन के लिए इसमें दो वेरिएबल लिए हमने, एक्स और वाई लिए, जो कैसे हैं इंटीजर टाइप में, जिसमें एक्स में हमने कितना वैल्यू डिफाइन कर दिया, फाइव, y equal to x less than eight, और, और ऐसे लिख लो चाहे दो डंडा लगा लो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक। X लेस देन टेन ले लिए, print F percent D Y get C H, output बताइए कितना आएगा। देखिए एक मिनट वीडियो पॉज करिए, आप जल्दी बताइए आउटपुट कितना आएगा, तो मैं फिर दूसरा भी इसी में प्रोग्राम दूं। अब देखिए एक्स में हमने कितना लिया, फाइव, यहाँ पे देखिए एक्स में कितना लिया फाइव, तो five less than eight, yes condition क्या है, ट्रू है, कंडीशन ट्रू है। और यहाँ क्या है, और ऑपरेटर है, x less than ten, x में कितना लिए, फिर से फाइव लिए, और फिर क्या है, फिर क्या है, कंडीशन क्या है, फिर से हो गई ट्रू, ठीक। तो जब पहली कंडीशन ही मेरे पास क्या आ गई, ट्रू आ गई कि x में मैंने ले लिया फाइव, फाइव लेस देन एट, मतलब कंडीशन ट्रू है, तो दूसरा चेक करने की जरूरत ही नहीं। आंसर इसका क्या है, आंसर इसका आएगा वन, ठीक है। अब दूसरा देखिए, दूसरा, दूसरा लिखते हैं y, y equal to five, five और लेस देन थ्री, और ऑपरेशन लगाए, और इसमें क्या मैं डाल दूं, इसमें फाइव है, एक्स इक्वल टू है तो फाइव ही लिखूंगा, और ये टेन है। तो अब देखिए पहली कंडीशन क्या हो गई, फॉल्स हो गई। जब पहली कंडीशन फॉल्स हो गई तो दूसरे को चेक करते हैं, पहली कंडीशन फॉल्स लेकिन दूसरी कंडीशन ट्रू है, मतलब पहली कंडीशन जब फॉल्स हो गई दूसरी कंडीशन ट्रू है तो वैल्यू क्या आएगा, ट्रू, मतलब इसका आउटपुट कितना आया, इसका भी आउटपुट कितना आया, वन, ठीक। शायद आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। अब इसके आगे हम लोग डिस्कस करते, डिस्कस करते हैं कंडीशनल ऑपरेटर के बारे में, ठीक है। सिक्स नंबर है कंडीशनल ऑपरेटर। कंडीशनल ऑपरेटर कौन कौन से थे, ये दो कंडीशनल ऑपरेटर हैं। अच्छा देखिए, कंडीशनल ऑपरेटर का ही दूसरा नाम क्या है, टर्नरी ऑपरेटर। ठीक, तो आप लिख सकते हैं इसको टर्नरी ऑपरेटर। ठीक है, टर्नरी ऑपरेटर, और इसको और क्या कह सकते हैं, टर्नरी ऑपरेटर को ही कंडीशनल ऑपरेटर कहते हैं, कंडीशनल ऑपरेटर। बेसिकली ऑपरेटर तीन तरह के होते हैं, ठीक है। ओ, ए, बेसिकली ऑपरेटर तीन तरह के होते हैं, ऑपरेंड्स की संख्या के आधार पर ही ये डिसाइड होते हैं। ठीक, जिसमें हम अभी अब कह सकते हैं कि जिनको क्या तीन ऑपरेंड्स की जरूरत होती है वो टर्नरी ऑपरेटर होते हैं, मतलब कंडीशनल ऑपरेटर होंगे। ठीक है, यूनरी ऑपरेटर में अपना काम करने के लिए एक ही ऑपरेंड्स की जरूरत होती है, ठीक, जो यूनरी ऑपरेटर में होते हैं, जैसे कि प्लस प्लस, ये क्या है, प्लस प्लस यक्स, ये क्या है, ये टर्नरी ऑपरेटर है। ठीक है, बाइनरी ऑपरेटर में दो ऑपरेंड्स की जरूरत होती है, इसमें एक ऑपरेंड्स की जरूरत होती है, ऑपरेंड्स की जरूरत होती है। ठीक है, और एक्स, और देखिए बाइनरी में जैसे एक्स प्लस वाई, अब इसमें कितने दो ऑपरेंड्स हुआ, यही ऑपरेंड्स है ना, इसमें कितना हो गया, दो ऑपरेंड्स हो गए, इसमें टू ऑपरेंड्स की जरूरत हो गई। तो हम कह सकते हैं कि जिनको अपना काम करने के लिए टू ऑपरेंड्स की जरूरत हो उन्हें बाइनरी ऑपरेंड्स कहते हैं। अब देखिए थर्ड टर्नरी ऑपरेंड्स जो हम लोग आज डिस्कस कर रहे हैं, जैसे एक्सप्रेशन, एक्सप्रेशन फर्स्ट, ठीक, एक्सप्रेशन सेकंड, अब मैं ऐसे लिख दूं समझ में आ जाएगा, और एक्सप्रेशन थर्ड। तो इनको कैसे हम डिसाइड कर सकते हैं, ये और ये। ठीक, तो मतलब कि इसमें कितने ऑपरेंड्स की जरूरत, सी लैंग्वेज में एकमात्र टर्नरी ऑपरेंड्स है, ऑपरेटर सॉरी टर्नरी ऑपरेटर है जिसमें थ्री ऑपरेंड्स की जरूरत होती है। मेरे एक एक शब्दों को आप नोटिस करिएगा, उसको मतलब अच्छे से समझिएगा, मतलब जिसमें तीन ऑपरेंड्स की जरूरत होती है वो टर्नरी ऑपरेटर होता है। ठीक, अब चलिए इसके एक्सप्रेशन लिखते हैं, पहले एक्सप्रेशन लिखते हैं, जैसे x greater than four, print F A print F double inverted comma में बी लिख देता हूं। ठीक है, अब देखिए समझिए, क्वेश्चन मार्क के पहले यानी एक्सप्रेशन फर्स्ट, एक्सप्रेशन फर्स्ट यदि ट्रू आता है, यदि ट्रू आता है तब एक्सप्रेशन सेकंड एग्जीक्यूट होगा। मतलब जब ये ट्रू आएगा तब एक्सप्रेशन सेकंड एग्जीक्यूट होगा। ठीक है, और यदि ये फॉल्स आता है, और यदि ये फॉल्स आता है तो थर्ड एक्सप्रेशन एग्जीक्यूट होगा। इतना समझ में आया? जो काम हम if else से करते हैं वही काम हम कंडीशनल ऑपरेटर से भी करते हैं। इतना याद होना चाहिए। जैसे एक छोटा सा प्रोग्राम देखते हैं, जैसे इफ, इसके अंदर आप कुछ भी लिखें, ठीक, स्टार्ट किए करली ब्रेसेस, ये सेकेंड मतलब एक नंबर पे कुछ भी लिखे, सेकेंड नंबर पे लिखे, इसको एंड किए, एल्स लगाए और फिर करली ब्रेसेस लगाए और यहाँ पे स्टेटमेंट जो भी लिखे थर्ड, मतलब फर्स्ट स्टेटमेंट यहाँ लिखे, सेकंड यहाँ लिखे, थर्ड यहाँ लिखे और इसको बंद कर दिए। ये if else हुआ। अब इसी को कंडीशनल ऑपरेटर में हम लिखते हैं तो कैसे लिखेंगे? देखिए कंडीशनल ऑपरेटर में कैसे लिखेंगे, कंडीशनल ऑपरेटर में हम इसे कैसे लिखेंगे, यहाँ पे एक्सप्रेशन फर्स्ट लिखेंगे, ठीक है, और यहाँ हम लगाएंगे ये, और दूस सेकेंड एक्सप्रेशन यहाँ लिखेंगे, फिर लगाएंगे कॉलन और फिर थर्ड एक्सप्रेशन यहाँ लिखेंगे। समझ में आया इतना? इतना समझ में आया कि नहीं? ठीक, आज का लेक्चर मैं यहीं पे एंड करता हूं। इसके बाद नेक्स्ट लेक्चर में मैं और अच्छे से इसको एक्सप्लेन कर दूंगा, जिससे और अच्छे से समझ में आए। Thank you.